जेहिन दोस्तों स्वागत थे आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर हिंदी साहित तिके बहुत ही महत्तोपोन कौशन आंसर तो वीडियो को पूरा अवस्य देखें अगर आप चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को सस करन हुआ है किसके नाम पर हुआ है तो आपका यहां पर सही आंसर है महावीर प्रसाथ दुबेदी महावीर प्रसाथ दुबेदी आपका यहां पर सही आंसर है बिलकुल चाही कौश्चन नमबर दो यहां पर क्या दिया गया है तो कौश्चन नमबर देख लेते हैं यहां यह question आपका यहाँ पर double हो गया है तो देखें अंगला question यहाँ पर पूंचा है जो दुबेदी युग है एक अन्य नाम एक और आपके लिए बताना है तो दुबेदी युग का एक और नाम क्या है यह आपको बताना है यहाँ पर question number 4 है और 4 का जो सही answer है बहे क्या है question number 4 का right answer 2015 में यह question आपका पूंचा गया है महत्वपूर्ण question है PGT में तो दुबेदी युग का एक अन्य नाम जो है जागरन सुधारकाल जागरन सुधारकाल यानि की विकल्प number आपका यहाँ पर C right answer होगा बिल्कुल सही विकल्प number C आपका यहाँ पर right answer है question number 5 पूंचा है दुबेदी युग का वह साहितिकार जन्हें कभी ता कौमनी भारतेंदु प्रिगेंदु साहित सुधाकर उपादियों से विभूसित किया गया था most important question पूंचा क्या है इतनी साही उपादियों से जो विभूसित क्या था नातुराम सर्मा संकर को रामधारी सेंदिनकर को भारतेंदु हरिष्चंद या सुरकांतर पाठी नराला तो कि इनको विभूसित क्या था तो आपका सही answer है बिकल्प नमबर एक यानि की नातुराम सर्मा संकर आपका यहाँ पर सही answer है नातुराम सर्मा संकर को भारतेंदु प्रिगेंदु साहित सुदा कर कभी ता कौमनी कानते इनको जो है इनतनी उपार्णियों से इनको विभूसित क्या था तो यहाँ पर याद रखना है बिल्कुल सही यहाँ पर question number आपका 6 क्या पूंचा गया है तो question number 6 यहाँ पर आपका दिया गया है ज्यानरासी के संचित कोस का ही नाम साहित है ग्यानरासी के संचत कोश का ही नाम साहित है उक्ती इनकी महावीर परसाध दुबैदी की अर्शस्थ्र विसाय का गरण्त बताना है अर्शस्थ की भूमिका भारती अर्थेक विवस्ता यका शामत्ति शास्त्र तो यह जो ग्रंथ है यह अर्ष सास्त्र विसाय का ग्रंथ है और महावीर परसाद दुबेदी द्वारा रचे थे तो संपत्ती सास्त्र आपका है आपको याद रखना है संपत्ती सास्त के लेकक तो अब भी वही पड़ा है संपत्ती सास्त के लेकक महावीर परसाद दुबेदी है और यहाँ पर आपका अंगला कॉस्चन क्या पूंचा क्या है एक कॉस्चन डवल हो गया बिलकुल कॉस्चन नमबर यहाँ पर दस देख लेते हैं कि जूही की कली क कवीता को किस संपाधक ने अपनी पत्र में बिना प्रकासित के बापिस कर दिया था तो बिना प्रकासित के बापिस कर दिया था गोपाल दास गहिमरी ने या महावीर परसाद दुबेदी बालकिष्ण भट्टे या बनारसी दास चतुरुबेदी तो जूही की कली कवीता को क संपाधक्त ने अपनी पत्र में बिना प्रकासित के बापस कर दिया था तो आपका सही आंसर है महावीर प्रसाद दुबेदी महाबीर पर साथ दुबेदी आपका है आपको है आंपर सही answer है बहुत बढ़ी है महाबीर पर साथ दुबेदी 2017 में AGIC प्रवक्त परिक्षा में पूचे गया question है और question number 12 आप से आपर क्या पूचे गया है तो question number 12 है अन्ता करन की प्रवित्यों के चित्र का नाम कवीता है किसे ने कहा है यान की ये कतन आपके लिए बताना है ये कतन किसका है अंता करन की प्रवित्यों के चित्र का नाम कवीता है ये जो कहा है भारते अंदुहरस्चन्र महाविर परसाद दुबेदी स्यामसंदर दास या रामचन सुकले तो Q12 का जो सही आंसर है आपका है यहांपर दोबेदी दोबेदी परसाद इनवे यह से क्वाओं दोबेदी परसाद का भिछा है नहीं है तो क्वन नहीं है आपर चार दे गा है बताएए question number 13 है महत्तपुन है और इसका जो सही answer है बहे आपका स्वाहनलाल दुबेदी युग के कभी नहीं है तो बेकल नमबर आपका भी यहाँ पर सही answer होगा question number 14 है आपका यहाँ पर दिया गया है question number 14 है तो देख लेते हैं एह आपका question number 14 देखे दुबेदी युग के सर्फस्रिष्ट प्रगीतकार माने जाती है तो यहाँ पर आपके लिए प्रगीतकार बताना है दुबेदी युग के सर्फस्रिष्ट प्रगीतकार कौन माने जाती है तो विकल्प नमबर आपका यहां पर C Mokut Dharpande Right Answer है Question number आपका यहां पर 15 प मुँचा गया है छायबाद का पूर्वा भास किस कभी की रशिना में प्रगट हुआ है छायबाद का पूर्वा भास बताइए किस कभी की रशिना में प्रगट हुआ है मकोटधर पांडे, लोचन प्रसाद पांडे, रूप नारण पांडे या स्याम नारण पांडे तो question number 15 दिया गया है और आपका यहाँ पर जो 15 का जो सही answer है भै क्या है right answer 15 का तो आपका सही answer विकलप number 1 मकोटधर पांडे, मकोटधर पांडे आपका सही answer है बिकल्प नंबर एक दोजार पांच में PGT में एक कॉस्चिन पूँचे गया आपका महत्वपूर्ण कॉस्चिन है और कॉस्चिन नंबर 16 आप से यहां पर पूँचा गया है किस कभी की रशिना में चायाबाद का पूर्भाबास ने जो है सनलक्षित हुआ है तो एक कॉस्चिन फिर से यहां पर आपका डबल हो गया मुकुट धरपांड़ी आपका सही आंसर होगा कॉस्चिन नंबर आपका 17 पूँचा गया है खड़ी बोली हिंदी का पृतम महाकाब बे यह कॉस्चिन फिर से यहां पर जो सही आंसर है कॉस्चिन नंबर 17 का राइट आंसर है खड़ी बोली हिंदी का पृतम महाकाब बे तो बहे विकल्प नंबर सी यानिकी प्रिये प्रवास प्रिये प्रवास आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा पिर्यब्र प्रवास जो है, अईध्या से अउपाद्या हर्योद द्वारा कृत है और संस्कृत की समझते में तथा कौमल कांत पदावली से अलंकृत और संस्कृत है बन्ड ब्रत्तों में लेकित हिंदी, खड़ी बोली का प्रिथम महाकाब्ब्वे है यह कौसा प्रेववास किसका है किसके द्वारा रचत है यह तो आयुद्ध्यसांपद्याय हर्याजी के द्वारा रचत है Qawštion number आपका 17 हो चुका है तो 18 rowai question देख लेते हैं क्या पूंचा है Qawštion number 18 तो देखने हे रहा यहां पर कॉस्टिन नंबर 18 आपका खड़ी-बोलीहिंडी का आदुनिक कालीनपरिथम ह्ग महाकाब्ध है तो कौनसा है क्वा। Q18 का सही आंसर बताईए साकेत भारत भारती प्रिये प्रवास या कुरू छेत्र Q18 है महत्वपूण है खड़ी बोली हिंदी का आदुने कालीन प्रिथम महाकाब्ब है तो कौन सा है ये आपका GIC प्रवक्त परिक्षा जो है उसमें 2012 में ये question आपका पूँचा गया था खड़ी बोली हिंदी का आदुने कालीन प्रिथम महाकाब्ब है तो आपका सही आंसर है यहाँ पर प्रिये प्रवास कौन सा है प्रिये प्रवास आपका राइट आंसर है अविद्धा समपाद्जा है हरिवाद जी का question नमबर आपका यहाँ पर 19 पूँचा है हरिवाद के प्रिये प्रवास से महाकाब्ब में सर्गों की संख्या कितनी है तो बिल्कुल सही महात्वपुन question आपसे यहाँ पर पूँचा है इसमें आपको सर्गों की संख्या बताना है कितनी है सरगों की संक्या 17 है 19 है 21 या 23 है यह आपकी चार विकल्प कौश्य नंबर 19 है और 19 का सही आंसर प्रिये प्रवाश जो महा काप्व है इसमें सरगों की जो संक्या है भाई कितनी है तो 17 है सरग है इसमें कितनी है 17 सरगे तो विकल्प नमबर 1 आपका यहां पर सही आंसर है विकल्प नमबर 1 राइट आंसर है कॉस्चन नमबर आपका यहां पर 20 पूंचा है क्या पूंचा है अजुद्य सेंग अपाद्या हरिवाद द्वारा लिखे थे काप विग्रंथ है काप विकरंद पूँचा है आप से यहां पर यह आपका PGT परिक्षा 2005 और 2010 में पूँचा गया question है और अजुद्य सें उपाद्य हरी ओद द्वारा लेके ते काप विकरंद पूँचा पते के चौखे चौपदे या कनुप्रिया या बासव दत्ता तो आपका सही answer यहां पर चौखे चौपदे आपका विकल्प number C यहां पर right answer होगा बिल्कुल सही विकल्प number C आपका right answer है question number 21 क्या पूँचा गया है तो 21 बास question आपका यहां पर दिया गया है बेदेही बनवास नामक काप बे लिखा है तो यह जो काप भी लिखा है किसे ने लिखा है question number 21 में आपके लिए बताना है महत्तुपूर्ण question पूँचा गया है और 21 का जो सही answer होगा आपका यहां पर बेहे हैं आपका right answer विकल्प number B अविध्या सेंग उपाध्या हरिवाद आपका यहां पर सही answer है अविध्या सेंग उपाध्या हरिवाद आपका right answer है बिल्कुल सही answer बताया यहां पर question number आपका 22 पूँचा है चाप पूँचा है बेहे ही बनवास के लेखा तो एक question डबल हो गया अविध्या सेंग उपाध्या हरिवाद आपका right answer है तो पिरिये प्रवास के रचेता अभी बताये था पीछे यहां पर जो बताये था कि जो खड़ी बोली का पृथम महाकाब है पिरिये प्रवास इसके रचेता है अविध्या सेंग उपाध्या हरिवाद तो विकल्प नमबर आपका यहां पर भी right answer है खड़ी बोली हिंदी का पृथम महाकाब बे है तो खड़ी बोली हिंदी का पृथम महाकाब बे पूँचा है तो आपका सही answer है यहां पर पिरिये प्रवास फिर से डबल हो गया पिरिये प्रवास आपका सही answer है ये question आपके जो है इस प्रकार के अलग-अलग जो है इसी तरह की पूंचे का हैं जैसे ये आपका TGT 2001 एक में पूंचा गया था और इसी तरह जो है आपका ये 2010 में TGT में पूंचा गया घुमा पराकर आपकी question पूंचे का हैं question number 25 है निमलिकित में ऐसी कौन सी रशिना अविद्धास अउपात्या हरिवाद जी की है तो बिचित्र विबाहे चौकी चौपदे बेदी बनवास या चौपदे चौपदे चौपदी तो आपके यहाँ पर question number 25 है और 25 का जो सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या होगा राइट सभा और रामचरित अपाध्या की कृति है इसके अतिरेक्ट इन्होंने चिंता मणी रामचरित चिंता मणी नामक प्रबंद काप की रशिना की है से इस कृतियां जो है अविद्धास अपाध्या हरिवाद जी की है यहाँ पर नहीं पूंचा था आपसे यहाँ पर तो नही में आपकी विचित्र विवाहे आपका राइट आंसर है यह नहीं है अविध्य से अपाद्या हरिवाद जी की नहीं पूँचा था बिलकुल Question number 26 यहां पर क्या पूँचा है तो Question number 26 आपका यहां पर पूँचा है देख लेते हैं कि दिवस का अउसान समीप था गगन था कोच लोहित हो चला तरूसे कापर थी जब राज थी कमलनी कुल बल्लव की प्रभा इनका प्पंतियों का जो संबंद बताना है किस से इनका संबंद है इनका प्पंतियों का आँसू प्रिये प्रभास परिवर्तन या किसांसी कॉश्य नमबर 26 का अंसर बताईए इनका संबंद किस से था तो आपका 26 का जो राइट आंसर होगा वह आपका यहां पर राइट आंसर बिल्कुल सही विकल्प नमबर सी यानकी प्रिये प्रभास से संबंदित इनका पंतियों है कॉश्य नमबर आपका यहां पर पूंचा ग्या है 27 क्या पूंचा है दुबेदी उग की कवीता है उपदेश आत्मक एवं इती ब्रत्तात्मक पिरकित्ती चित्रात्मक नव जागरणपराक या नारी चेतनात्मक यह आपके चार विकल्प है 27 का सही आंसर 2011 में एक कॉस्चन पूंचा गया था और इसका जो सही आंसर है दुबेदी उग की कवीता है तो बह कौन सी ओपदेश आत्मक और इती ब्रत्तात्मक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नमबर यह आपका राइट आंसर यहाँ पर है कॉस्चन नमबर आपका 28 पूंचा है इती ब्रत्तात्मक किस का आप युग की परमक बिसेशता है तो देखिए यह जो है कॉस्चन दुबेदी उग का आपका सही आंसर है इस प्रकार कॉस्चन पूंचा गया था घुमा कर आपका 2009 में PGT में कॉस्चन नमबर आपका यहाँ पर 29 पूंचा क्या है दुबेदी युगिन साहित में कैसे प्रवित्ति की प्रमकता नहीं है देखिए